Hey guys, welcome to my channel ABROCKZZ Team. And यहाँ पर मैच हो रहा है कोपा इटालियन लीग का इंटर मिलन वर्सेस एटलांटा के बीच। दो घंटे छब्बीस मिनट के बाद डेढ़ बजे। तो बात करें, यह है मेरा TELEGRAM CHANNEL, लिंक है नीचे डिस्क्रिप्शन में, जाओ फटाफट नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक पर करो क्लिक एंड ज्वाइन हो जाओ। और गाइस हम इस वीडियो के अंदर किसी भी तरह की चीज़ को प्रोत्साहित नहीं कर रहे, वीडियो बहुत ही ज़्यादा सेफ और नॉलेजेबल है। बढ़ते हैं आगे, बात करें अगर हम इस मैच की तो जैसे कि आप सब जानते हैं कि इंटर मिलन एंड एटलांटा का मैच जब भी होता है बहुत बड़ा खेल कहलाया जाता है। इंटर मिलन एक तरफ बहुत तेज़ है, एटलांटा पूरी फॉर्म में है, तो दोनों तरफ से गोल होने की तगड़ी संभावना है। एंड बात करें यहाँ पर सबसे पहले यहाँ पर मतलब इंटर मिलन और एटलांटा के मैच की, तो आपको बता दूँ कोपा इटालियन लीग का मैच है, आपस में छोटे प्लेयर्स को चांस दिया जाएगा। हो सकता है कई बड़े प्लेयर्स ना खेले, बाकी खेलेंगे तो अच्छी अपॉर्चुनिटी है उनके लिए भी एंड मेरे लिए भी। तो बात करें Inter Milan and Atalanta, two three ten member contest आप खेल सकते हो। कुछ प्लेयर्स आपको बता रहा हूँ, ये की प्लेयर तो नहीं है, ये कैप्टन सजेशन जरूर है। एल मार्टिनेज एंड एडिन डजेको जो भारी पड़ते हैं एटलांटा में, मैं आपको मेन रीज़न बता रहा हूँ इनको लेने का, ये प्रॉपर तरीके से भारी पड़ते हैं एटलांटा पे टीम पे, क्योंकि यह है ये इंटर मिलन के सबसे स्ट्रॉन्ग मैं प्लेयर मानता हूँ इनको। पहले नहीं मानता था, बीच में मैं इनको मतलब बिल्कुल नापसंद करने लग गया था, लेकिन अब मैंने कहा कि स्ट्राइकर के बिना गेम नहीं है, ये तो सीखा है, मतलब ये तो पता ही है, सीखा क्या शुरू से पता है, शुरू से मेरी टीम स्ट्राइकर फेवर होती है, हमेशा स्ट्राइकिंग के जोर पर होती है मेरी पूरी टीम, हारूँ या जीतूँ तब भी। इसलिए एल मार्टिनेज एंड एडिन डजेको दोनों स्ट्राइकर है इंटर मिलन के, तो जो कि तगड़े भारी पड़ सकते हैं एटलांटा पे। और मैं आपको बता दूं कि इसको लेना ज़रूरी है। आगे से बात करें लुकमैन की, ए लुकमैन एंड आगे से है रेसमस हॉजलैंड, तो यहाँ पर इनको यहाँ पर मैं लेना पड़ रहा है। इंटर मिलन के ये दोनों स्ट्राइकर्स हैं, चार स्ट्राइकर्स टोटल हैं दोनों टीम के, जिसमें से हम तीन लेंगे, जिसमें से जो रेसमस का एक अपॉर्चुनिटी जो नहीं है वो ये है कि रेसमस यार पेनल्टी नहीं लेता, लुकमैन पेनल्टी लेता है, और पेनल्टी की अपॉर्चुनिटी होनी चाहिए, क्योंकि अगर कब पेनल्टी है कुछ नहीं पता। कूप मेनर्स भी पेनल्टी टेकर है, हाँ आपको बता दूं, ध्यान से सुन लीजिए, कूप मेनर्स भी पेनल्टी लेता है, इनके तो दो टॉप क्लास पेनल्टी टेकर्स हैं और उनके भी, ठीक है। तो इसलिए थोड़ा कॉम्बिनेशन मेरा ऐसा रहे कि मैं दोनों तरफ अगर मतलब पेनल्टी आ जाए तो हम हारे ना, तो ये पांचों प्लेयर बहुत ज़रूरी हैं, लेकिन इसमें से कोई चार ही आएंगे, क्योंकि आप चार स्ट्राइकर नहीं ले सकते ना, मैं ले सकता हूँ। बिग इंजरी की बात करें, जे लुइस पैलामिनो, आप जानते होंगे टॉप क्लास डिफेंडर है, जो नहीं खेल रहा, पहले से ही नहीं खेल रहा, मतलब आज नया नहीं है कुछ डिफेंडिंग में, क्योंकि ये इंजर्ड चल रहा है। और विनिंग चांसेस की बात करें, ये होम अवे छोड़ो आप, <clears throat> इकसठ परसेंट यहाँ पर इंटर मिलन के चांसेस है जीतने के, एंड यहाँ पर थर्टी नाइन परसेंट जो बचे कुचे वो एटलांटा के। और आपको पता है एटलांटा के थर्टी नाइन ज़्यादा हैं। अब आप बोलोगे कैसे, क्योंकि भाई एटलांटा है फॉर्म में, कोई बड़ी बात नहीं, एटलांटा अपने पक्ष में मैच ले जाए, लेकिन अगर हाफ टाइम से पहले इंटर मिलन इन पे प्रेशर डाल दिया ना, तो फिर तो एटलांटा के लिए जीत मुश्किल ही है, फिर तो पता ही है आपको। आगे से बात करें गोल चांसेस की, दो, दोनों साइड से इंटर मिलन कर सकती है एक से तीन गोल, मीन्स एक भी हो सकता है, दो भी तीन भी, ये नहीं कि मैंने दो नहीं लिखा तो नहीं होगा, ठीक है, समझ रहे हो ना। एंड आगे से अगर बात करें एटलांटा की, तो वो एक से दो गोल कर सकते हैं, पेनल्टी बेसिस पे भी कर सकती है दोनों टीम्स, क्योंकि फाउल तो होते हैं, बड़ी टीम्स हों आपस में तो फाउल एक आधा मतलब होता ही होता है, एक आधा क्या होता है, जब दो बड़ी टीम आमने सामने होती है तो फाउल होते हैं, मतलब ये कोई बड़ी बात नहीं है, ठीक है। अब बढ़ते हैं टीम की ओर, तो मेन बात शुरू होती है यहाँ पर।
तो सबसे पहले बात करते हैं भाई गोल कीपर की। देन गोल कीपिंग सेक्शन के अंदर इनका एक प्लेयर है ओनाना। एक्चुअली इस प्लेयर ये प्लेयर इंटर मिलन का है। हालांकि इंटर मिलन का गोलकीपर यहाँ बनता तो नहीं है, लेकिन मैं एज अ रिस्क ले रहा हूँ कि क्लीन शीट ना लग जाए। एक परसेंट अगर क्लीन शीट लग गई तो काफ़ी फ़ायदा ये बंदा आपको दे के जाएगा, जो अभी आपको नुकसान दे रहा है वो काफ़ी फ़ायदा भी दे सकता है क्लीन शीट के जोर पर। बाकी अगर सामने वाली टीम के दो चार गोल वैसे ही सेव कर लिए तो आपके सामने अठारह से चौबीस पॉइंट पक्के हैं, तो फिर तो वो बात ही डिफरेंट हो गई, ठीक है। मतलब रिस्क ले रहे हैं, रिस्क क्या यार, सेफ ही है, तिहत्तर परसेंट सिलेक्शन है बंदे की यार। उल्टा जा अगर सिलेक्शन कम होती तो मज़ा आता, लेकिन अब तो क्या है, सेफ ही आप मानोगे। आगे से बात करें डारमेन की, जैसे कि मैटियो डारमेन और दिमार्को, कई लोग मुझसे पूछ रहे थे भाई कि इनमें से वो कौन करेगा, क्या बोलते हैं मिडफील्डिंग। तो एफ दिमार्को इनका प्रॉपर मिडफील्डर है। देखो डारमेन करे ना करे वो कभी कभी चांस होता है तो, लेकिन दिमार्को का तो हमें पता है कि ही ऑलवेज do midfielding, वो हमेशा मिडफील्डिंग ही करता है। ये नाम का ज़रूर आपको इधर दिखना है कि भाई यार ये तो डिफेंडर है, लेकिन बीस बीस पॉइंट भी मिलेंगे अगर क्लीन शीट लगेगी, लेकिन करेगा मिडफील्डिंग ही। ये मैं आपको बता दूँ, ये आप कभी भी स्क्वाड देख लेना, आप कभी भी लाइनअप देख लेना, इसका नाम हमेशा मिडफील्डिंग पे आता है। मैंने एज अ डिफेंडर बहुत कम देखा है। और एस की बात करें, एस को लेने का रीज़न है बेस्टोनी की जगह पर ले रहा हूँ। लास्ट मैच में जो ग्यारह ग्यारह जैन को गोल आया था वो था गाइस सब्सटीट्यूशनल गोल, और इनकी डिफेंडिंग में बहुत जोर है, कब कौन गोल कर दे उठ के कुछ नहीं पता। मिलन स्क्रीनियर हो गया, ये हो गया, कोई भी इनकी टीम में कोई भी डिफेंडर उठ के गोल कर सकता है। सो उस चीज़ को लेके मन में रखना। एंड जे महाले की बात करें, महाले है पूरी फॉर्म में, जैसे पहले खेलता था, जैसा इसका इंटरनेशनल रिकॉर्ड है वैसे ही डोमेस्टिक में बनाने में लगा हुआ है, क्योंकि पहले मेरे को बहुत अच्छा लगता था, बीच में डाउनफॉल हो गया था, लेकिन अब दो बार से कॉन्सिस्टेंसी में गोल्स आए हैं अटलांटा की तरफ से, तो वो चीज़ परखी जाई है, परखी जाती है। आगे से अगर बात करें मिडफील्डिंग की, हैकन को लेंगे। हैकन को यहाँ पर लेने का रीज़न ये है कि यहाँ पर अगर हैकन खेलता है तो आ, मतलब काफ़ी ना एक अपॉर्चुनिटी रहेगी मिडफील्डिंग में इनके लिए, क्योंकि निको बेरला आउट ऑफ फॉर्म है, एच मैक्टीरियन को इन्होंने मतलब रिस्पेक्ट ही नहीं दी ढंग से खेलने की, तो वो बंदा भी आउट ऑफ फॉर्म है। बचता सबसे ज़्यादा जो सबसे बढ़िया जो एक अच्छा प्लेयर बचा है वो है हैकन। हैकन के ना खेलने से इनकी टीम बिखर जाएगी, इनकी मिडफील्डिंग में भी मतलब वो हो जाएगा, क्या बोलते हैं, बिखरन। इसलिए मैं हैकन को लेना चाहता हूँ। सही में अगर ये खेलता है तो मैं बहुत खुश होऊंगा। कूप मिनर्स की बात करें, पेनल्टी टेकर भी है, गोल भी करता है, कई लोगों का फेवरेट है, सही बता रहा हूँ, कई लोगों का, मैं मेरे को नहीं पता, लेकिन मुझे इतना पता कि अटलांटा में कई लोगों का प्लेयर फेवरेट होगा, क्योंकि बहुत कमेंट आते हैं इसके रिलेटेड। मतलब मैंने मैचेस में भी देखे थे कि कूप मिनर्स के गोल को लेके कितने एक्साइटेड होते हैं लोग, क्योंकि लोग इसे कैप्टन रखते हैं, लोग इसे वाइस कैप्टन रखते हैं, लेकिन कूप मिनर्स में दम है, ये तो मैं मानता हूँ कि हाँ भाई खेलने का जो मतलब कॉन्सिस्टेंसी में जो गोल किए थे इसने पिछले दस मैचेस में, कॉन्सिस्टेंसी में कम से कम आठ सात गोल किए थे, जिसमें पेनल्टी गोल भर भर के थे, तो वो चीज़ बहुत देखी जाती है कि पेनल्टी के साथ साथ गोल करना, पेनल्टी भी पेनल्टी पर भी गोल करना, और अगर पेनल्टी मिस हो जाए तो भी गोल करना, ये चीज़ मेरे को बहुत अच्छी लगती है, ठीक है। ना आगे से अगर बात करें जे बोगा की, बोगा भी पूरी फॉर्म में है, हालांकि बोगा इतना बड़ा प्लेयर था नहीं, लेकिन इनको फ़ायदा कहाँ मिल गया कि इनका और कोई डिफेंडर है, इनका और कोई मिडफील्डर है नहीं, आप कभी भी देखना पशेलिक को ये लोग खिला नहीं रहे, बचता सिर्फ ये है। अगर आप ध्यान से देखोगे ना, आप खुद बोलोगे कि भाई बोगे बोगा से अच्छा कोई और मिडफील्डर इनका है ही नहीं। कूप मिनर्स के बाद बोगा ही बचता है इनकी टीम में, तो बोगा को मैं ज़रूर लूँगा। असिस्ट में बहुत नाम कमाने वाला है, दिख रहा है यार, दो तीन मैचेस देख चुका हूँ, पता चल रहा है असिस्ट ही इसके हाथों से होती, हाथ मीन्स इससे होती है। आगे से अगर बात करें लुकमैन की, तो ये लुकमैन ने लास्ट मैच पैजिया के खिलाफ तो चलो दो गोल कर दिए, लेकिन आज सामने इंटर मिलन है तो सो आज पहले तो दो गोल कर गया, लेकिन इनको भी कर सकता है, लेकिन पेनल्टी पे जोर देगा तो। आगे से बात करें एल मार्टिनेज की, then Lautaro Martinez last match में पीएआर के खिलाफ गोल किया था, कैप्टन भी था, कैप्टन मेरा यही रह रहा है आजकल, तो अच्छा भी कर रहा है परफॉर्म, ऐसी बात नहीं है, मतलब कैप्टन रख के कभी भी ऐसा नहीं कि मैं हार गया हूँ या इसने कम पॉइंट दियो या गोल ना किया, मतलब रेगुलर गोल कर रहा है। रेगुलर गोल करने वाले प्लेयर को कैप्टन ही रखोगे तो और किसको रखोगे। आगे से आता है आपका एडिन डिजेको। एडिन डिजेको और एल मार्टिनेज की जोड़ी वैसी बहुत जमती है, एल मार्टिनेज वैसी बड़ी इंटरनेशनल लेवल टीम का है, एडिन डिजेको थोड़ा ठीक ठाक खेलता है। और आगे से रेसमस हॉशलैंड, रेसमस को आप ले नहीं सकते, मैंने पहले ही बोल दिया था कि रेसमस यहाँ से खेल नहीं सकता, क्योंकि रेसमस आप चार आप तीन स्ट्राइकर से ऊपर ले नहीं सकते, तो ये हमारा ड्रॉप आउट हो गया यहाँ पर। अच्छी बात है, यहाँ पर रिस्क लेने का मौका मिल गया, चार परसेंट वाला प्लेयर लिया, तिरासी वाला छोड़ के, तो यही तो रिस्क कहलाता है, ठीक है। एंड आगे से अगर बात करें कैप्टन की, तो मेरा कैप्टन है एल मार्टिनेज हर बार की तरह, वाइस कैप्टन मेरा है एडिन डिजेको, आप चाहो तो रख सकते हो लुकमैन या कूप मिनर्स को। अब बात करें जीएल वालों की, जीएल वाले ध्यान से सुन लें कि यहाँ पर आपने मैं जिन पे लाल टिक लगा रहा हूँ उनको कैप्टन एंड वाइस कैप्टन के कॉम्बिनेशन में टीम बना सकते हो आप। Edin Dzeko, Lookman, L Martinez, T Koopmeiners and F Dimarco, ये चारों प्लेयर बहुत तगड़ी है, ये पांचों प्लेयर बहुत तगड़े हैं और महाले भी बहुत अच्छा है। लेकिन क्या है कि इतनी बड़ी बड़ी जीएल टीम्स कोई बनाने नहीं वाला, सो ये तो क्या है कि भाई ये वही बंदा लगाएगा जो बहुत ज़्यादा जीएल खेलता हो। इतनी जीएल में कौन कौन कॉन्टेस्ट ज्वाइन करेगा इतने सारे, तो मैं समझ सकता हूँ आपकी बात भी, क्योंकि ये बड़ा बड़ा मैच नहीं है ना, मतलब ज़्यादा समझ रहे हो ना, जीएल ज़्यादा एंट्री वाला, तो इसलिए अगर आप एसएल भी खेलोगे तो अलग अलग कॉम्बिनेशन ले सकते हो एज अ बैकअप टीम। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय।